थाना न्यू agra दयालबाग क्षेत्र के ग्राम सभा लालगढ़ी गाँव में राधा स्वामी सत्संग द्वारा सिकंदरपुर जाने वाले मार्ग पर अवैध कब्जा कर गेट लगाने से स्थानीय किसानों में काफी रोष व्याप्त हो गया है। किसानों ने मामले की शिकायत जिलाधिकारी से की है।
रास्ते पर कब्जे को लेकर स्थानीय लोग काफी परेशान हैं। स्थानीय किसानों का कहना है कि सत्संग सभा दयालबाग ने सिकंदरपुर जाने वाले मार्ग पर गेट लगाकर कब्जा कर लिया है। संस्था के लोगों ने वहां जुताई भी शुरू कर दी है। दावा किया जा रहा है कि लाठी डंडों के साथ संस्था ने वहां अपने लोग बिठा दिए हैं, जिसके चलते स्थानीय किसान काफी परेशान हैं। स्थानीय किसानों ने मार्ग खुलवाने के लिए जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपा है।
हमारे जो रास्ते थे, जो राधा स्वामी दयालबाग संस्था ने सभी रास्ते बंद कर दिए हैं और वो रास्ता जो है सिकंदरपुर, लालगढ़ी, गिजौली, मदनपुर, चतुरानगला, सोहरई तक के गांव के लोग जो है नाव से भी उतर कर के उस रास्ते से आते हैं। और पहले भी इस रास्ते को लेकर के 2005 में, 2008 में संघर्ष हो चुका है, जो अभी भी लोग जो है जेल में हैं। अब परसों के दिन उन लोगों ने उस रास्ते को बंद करके, जो जिस पर गिट्टी पड़ी हुई थी, उस रास्ते को बंद करके जो है उस पर गेहूँ बो दिए हैं और उस लालगढ़ी का पानी भी बंद कर दिया गया है। इसलिए वहाँ के लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है। इसलिए आज किसान संघर्ष समिति के लोग सभी लोग यहाँ एडीएम सिटी साहब से मिले हैं। एडीएम साहब ने आदेश कर दिया है तहसील स्तर से जांच कराने के लिए और रास्ता खुलवाने के लिए।
हमारी जो ग्राम सभा के गांव सिकंदरपुर और पल्लीपार के खनौली तक के जितने भी गांव हैं, वहाँ तक का जो जाने वाला मेन रास्ता था वो राधा स्वामी सत्संग सभा के लोगों द्वारा गेट चढ़ा के बंद कर दिया गया और रास्ते पे उनके द्वारा फसल बो दी गई है। और इससे पहले भी इसी रास्ते के पीछे झगड़ा भी हो चुका है। लोग आज भी हमारी ग्राम सभा के भूरी सिंह जेल में हैं। तो माननीय जिलाधिकारी जी से हम सभी किसान और सभी गांववासी यही कहने आए थे कि पहले से कोई पुनरावृत्ति नहीं हो, कृपया करके वहाँ उनके हथियारबंद लोग और जो लठैत बैठे हैं रोडों पर अतिशीघ्र उन्हें हटाया जाए, नहीं कोई वहाँ झगड़ा नहीं हो।
स्थानीय किसानों ने बताया कि मामले की शिकायत जिला अधिकारी को लिखित रूप में सौंपी गई है। उप जिलाधिकारी ने आवश्यक कार्रवाई करने का आश्वासन। किसानों का कहना है कि अगर जल्द ही संस्था द्वारा सिकंदरपुर मार्ग से कब्जा नहीं हटाया गया तो फिर बड़ा आंदोलन होगा। Sandeep Sharma, C news, Agra.